प्रस्तुत है कार्यक्रम किसान की बात।
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
नमस्कार किसान मित्रों, किसान की बात कार्यक्रम में मैं हूं प्रतिमा शर्मा और रजनीश, देखिए आजकल जो बहुत ज़्यादा जिक्र चल रहा है वो ज़्यादातर श्री अन्न मिलेट्स की बात चल रही है और हमारा देश है भी कृषि प्रधान देश और मोटे अनाजों के उत्पादन में अग्रणी है।
और मैं हूं रजनीश। जी। हम्म हम्म। जी।
हमारे परंपरागत अनाजों में जैसे ज्वार, बाजरा, रागी, सावा, कंगनी, कोदो, कुटकी और कुट्टू जिसे हम व्रत में कहते हैं, उसके बीजों को पीस के आटा बनाया जाता है।
हम्म हम्म।
ये सब हमारे श्री अन्न में शामिल हो चुके हैं, मिलेट्स जिनको कहते हैं अंग्रेजी में।
हम्म,
और इसके उत्पादन के लिए अब हमारी सरकार भी, कृषि मंत्रालय भी तरह तरह के, जैसे कि अभी कृषि मंत्रालय ने मिलेट्स फूड फेस्टिवल का आयोजन किया गया था, जिसमें हमारे मंत्रियों ने भाग लिया, सांसदों ने भाग लिया, तमाम कृषि वैज्ञानिकों ने, किसानों ने भाग लिया।
जी।
और इस तरीके के जितने भी प्रचार प्रसार किए जा रहे हैं वो कहीं ना कहीं उद्देश्य उनका यही है कि जो हमारे ये परंपरागत अनाज थे जो पोषण से भरपूर हैं और उत्पादन के दौरान इनमें लागत बहुत कम आती है और उत्पादन भी भरपूर होता है।
जी।
अगर हमारा ये मिलेट्स है जो श्री अन्न योजना है वैश्विक स्तर पर आ जाए तो मुझे लगता है कि जो भारत की अर्थव्यवस्था है वो बड़ी सकारात्मक ही हो जाएगी।
हम्म। बिल्कुल सही कहा प्रतिमा। और देखिए इसीलिए भारत की पहल पर ही इस साल को यानी कि 2023 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स मनाया जा रहा है पूरी दुनिया में। और भारत क्योंकि इसमें अग्रणी है और भारत को कहते हैं ना कि वर्षों जो परंपरागत तरीके से जब हम मौसम आधारित ये कृषि होती थी मोटे अनाज की, जैसे कि आपने बताया, तो हमें इसमें कहते हैं कि थोड़ा सिद्धहस्त है, हमें इसका ज्ञान है और इस ज्ञान को हम पूरी दुनिया को दे सकते हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
और जैसे कि भारतीय किसान और अब भारतीय वैज्ञानिक दोनों मिलके अब इस और आगे बढ़ रहे हैं और नई नई चीजें कैसे हो सकती हैं, किस तरह से हम अपनी भूमि को उपजाऊ बना के और बेहतर खेती कर सकते हैं, तो इस विषय पे काम किया जा रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ही बहुत ही अच्छा एक पॉइंट लिया कि इसको उपजाऊ और अच्छा बनाने के लिए जो हमारे किसानों के पास बंजर या ऊसर भूमि पड़ी हुई है उनको उपजाऊ बनाकर हमारे श्री अन्न योजना की फसल को लेना, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज भी है, चुनौती भी है।
जी। हम्म हम्म। जी। बिल्कुल।
लेकिन हमारे कृषि वैज्ञानिकों के सामने कोई चुनौती बड़ी नहीं है, उसको वो छोटा कर देते हैं।
बड़ी नहीं है। जी। बिल्कुल सही कहा आपने।
तो आज का जो हमारा विषय है वो भी यही है, श्री अन्न मिलेट्स के उत्पादन के लिए ऊसर भूमि सुधार।
हम्म हम्म।
और इसके लिए हमारे स्टूडियो में आ चुके हैं डॉक्टर खजांची लाल, प्रधान वैज्ञानिक, जल संरक्षण तकनीकी केंद्र, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, पूसा, नई दिल्ली से। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में।
Thank you.
Doctor साहब, जैसा कि हमारी आज की जो चर्चा है वो इसी विषय पर है कि जो हमारे मिलेट्स हैं, श्री अन्न है। सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूंगी कि इस फसल के बारे में तो हर रोज हम बात कर रहे हैं कि कौन कौन से होते हैं, बाजरा है, रागी है, सामा, कंगनी, पता है, लेकिन जो भूमि है, ऊसर भूमि, उसकी पहचान कैसे होती है, सबसे पहले तो मैं ये पूछना चाहूंगी।
हाँ, आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा। किसान भाइयों, आजकल जैसे हम बात करते हैं ऊसर भूमि की, उससे पहले मैं ये बताना चाहूंगा कि हम एक लवणग्रस्त भूमि, उनको हम दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं, बांट सकते हैं। एक होता है ऊसर भूमि, दूसरी होता है रेह। जैसे कि हमारे देश में करीब करीब अड़सठ लाख हेक्टेयर जमीन जो है लवणग्रस्त है।
डॉक्टर साहब, आगे बात हम शुरू कर रहे हैं, लेकिन उससे पहले मैं सभी सुनने वाले किसान भाई बहनों को, श्रोताओं को बताना चाहूंगी कि आज का जो विषय है श्री अन्न मिलेट्स के उत्पादन के लिए ऊसर भूमि सुधार, इस विषय से संबंधित कोई भी प्रश्न अगर आपको पूछना है तो आप हमें कॉल कीजिए शून्य एक एक दो तीन चार दो एक छह शून्य आठ पर।
और देखिए, जो भी सुन रहे हैं, अगर इस विषय से आपका कोई भी समस्या है, जिज्ञासा है, तो उसका सीधा फ़ोन करके हमसे पूछ सकते हैं, तो डॉक्टर साहब उसका जवाब देंगे।
जैसे मैं बता रहा था कि जैसे मिट्टी के अंदर घुलनशील लवणों की मात्रा होती, जैसे ही ये मात्रा आवश्यकता से अधिक हो जाए तो वो उस मिट्टी को हम लवणीय भूमि कह देते हैं। और जैसे जैसे घुलनशील लवणों की मात्रा बढ़ती है तो उससे पौधे की ग्रोथ पे, पैदावार पे खराब प्रभाव पड़ता है, जिसकी वजह से पैदावार घट जाती है। उसको हम दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं, एक कहते हैं ऊसर भूमि, एक कहते हैं रे भूमि। जो रे भूमि है उसको हम लवणीय भूमि भी कह देते हैं। इसमें जो घुलनशील तत्वों की मात्रा वो काफी ज्यादा हो जाती है, जिसका हम पैमाना कहते हैं चार डेसीसेमेंट पर मीटर से ज्यादा हो जाती है। उसके वजह से घुलनशील लवणों की अधिकता की वजह से जो पौधा है वो जमीन के अंदर पानी होता है लेकिन पानी ले नहीं पाता, क्योंकि उसके मिट्टी का घोल है उसके अंदर उसका ऑस्मोटिक प्रेशर बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, जिससे पानी पौधा नहीं ले पाता और पौधे की पैदावार बहुत कम हो जाती है। उसी तरह ऊसर भूमि में जब सोडियम की मात्रा विनिमय योग्य सोडियम जब 15 परसेंट से ज्यादा हो जाता है तो मिट्टी की भौतिक अवस्था खराब हो जाती है, जैसे पानी का और हवा का आवागमन कम हो जाता है और जो उर्वरकों की उपलब्धता है पर पौधों को उसके लिए भी कम हो जाती है, उसकी वजह से फिर पैदावार कम हो जाती है। इसलिए हम जो लवणग्रस्त भूमि है उनको हम किस कारण से ये लवणग्रस्त भूमि है, कैसे कैसे पैदावार उनकी कम हो रही है और प्लांट कैसे कैसे इनको रिस्पॉन्स करता है, इसकी वजह से हम इनको दो भागों में बांटा गया है।
बांटा गया। डॉक्टर साहब, एक कॉलर हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनका फोन लेते हैं। हेलो
नमस्कार जी, मैं बब्बन यादव कुंडा प्रतापगढ़ से बोल रहा हूँ।
जी बब्बन जी,
मेरा सवाल है जी, जैसे हमारा खेत है उसमें एकदम बिल्कुल सफेद मिट्टी है, थोड़ा सा एक आध फुट हटा दो, बढ़िया मिट्टी है, उसमें अगर कुछ उगाया जाता है जैसे धान गेहूं बाजरा बोया जाता है उसमें तो होता है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन वो ऊसर और कोई जैसे मिट्टी हटा दिया जाए तो कोई ऊसर सही खेत सही बन जाता है, लेकिन और कोई उपाय हो तो डॉक्टर साहब उसको विस्तार से बताएं।
हाँ, जैसे आपने बताया कि आपके खेत के ऊपर सफ़ेद परत है।
जी जी जी।
हाँ, तो मैं सबसे पहले तो ये कहूँगा, जैसे आप कह रहे हो ऊसर है, उसके ऊसर कहने से पहले आप मिट्टी की जांच करवा लो। वो हो सकता है रहे हो, क्योंकि जब सफ़ेद जो चादर हो जाती है खेत
जी जी बस जी जी वही है वही है रे है जी जी।
तो उसको हम दो तरह से उसको ठीक कर सकते। पहले तो आपका जो वाटर टेबल है, पहले तो आप वो पता करिए कि आपका वाटर टेबल किस डेप्थ पे है, किस गहराई तक जल स्तर है आपका। यदि जल स्तर बहुत ऊपर है, यानी कि आपका डेढ़ या दो मीटर के आसपास है, तो उसमें पानी और लवण दोनों ज्यादा होने की वजह से उसकी पैदावार कम हो रही है। उसलिए आपको लवणों की मात्रा भी कम करनी पड़ेगी और जल स्तर को भी नीचे लेके जाना पड़ेगा, जो ग्राउंड वाटर टेबल है उनको भी लेके जाना पड़ेगा। यदि आपकी वाटर टेबल यानी कि जल स्तर बहुत नीचे है तो आप खाली लीचिंग से जो लवणों की मात्रा को अच्छे पानी डाल के लवणों की मात्रा को कम कर सकते हैं और नीचे पहुंचा सकते हैं रूट जोन से बाहर, तो उस पर फिर आप पैदावार बढ़ा सकते हैं।
डॉक्टर साहब, ये जो ऊसर भूमि या बंजर भूमि या जैसा कि आपने रे बताई, तो इनमें क्या अंतर दोनों में है?
जैसे मैंने पहले बताया कि जो लवणग्रस्त या लवणीय या जिसको अंग्रेजी में सलाइन कहते हैं, उसमें लवणों के घुलनशील लवणों की मात्रा बहुत अधिक होती है। दूसरी तरह ऊसर जिसको हम क्षारीय भूमि भी कहते हैं, उसमें जो विनिमय योग्य सोडियम यानी कि एक्सचेंज कॉम्प्लेक्स पे सोडियम की मात्रा बहुत ज्यादा हो जाती है, जिसका हम अंग्रेजी में ईएसपी कहते हैं, उसके पंद्रह परसेंट से ज्यादा हो जाती है। उसकी वजह से भौतिक अवस्था खराब हो जाती है, इसकी वजह से पैदावार कम हो जाती है। यदि हम इसको खेत में पहचानना हो, जैसे कि खेत में यदि आप जाते हो किसान भाइयों, यदि आपके खेत में सफेद चादर बिल्कुल बिछी हुई है और आपका पानी है लेकिन पानी उसको ले नहीं पाता पौधा, और थोड़ा देखोगे पानी बिल्कुल उसके नीचे है पानी लेकिन पौधा नहीं ले पाता, और उसकी वजह से आपकी पैदावार जो पैची या मतलब कम ग्रोथ हो जाती है, तो उसकी वजह उसको हम कहते हैं कि आपकी रे है। उसी तरह ऊसर भूमि में पानी कई कई दिनों तक तो खड़ा रहता है, क्योंकि उसमें जो आपकी मिट्टी है पूरी तरह से डिस्पर्स्ड यानी कि बिखरी हुई होती है, जैसे पानी नीचे नहीं जा पाता या हवा का आवागमन नहीं हो पाता। इसके लिए एरेशन या जो पौधा है हवा और पानी कुछ भी नहीं ले पाता, उसकी भौतिक अवस्था खराब हो जाती है। जब ये गिल्ला होता है तो फिसलन भरा हो जाता है, लेकिन जब सूखता है तो बहुत सख्त हो जाती है, और इसमें इंटरटिलेज ऑपरेशन ये भी काफी दिक्कत करते हैं। और जब यदि कोई रन ऑफ या, या पानी बह के जा रहा है ऊसर भूमि से तो वो मटमैला मिलेगा, जबकि ये केस आपका रे भूमि में नहीं होता।
डॉक्टर साहब, एक बात, जैसे कि आपने इतना विस्तार से बताया कि ऊसर भूमि क्या होती है, किस तरह से, तो अब मान लीजिए कि जैसा आपने कहा कि मिट्टी की जांच करानी चाहिए, तो अगर मिट्टी की जांच कराएं तो किस तरह से उसका नमूना लें ताकि वो सारा जो आप बता रहे हैं कि मतलब उसका सही प्रमाण आए, ताकि वो सही स्थिति आए कि मिट्टी की, खेत में मिट्टी कैसी है।
हाँ, ये आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा है, क्योंकि जांच करवाने से पहले क्वेश्चन ये आता है कि आप मिट्टी के नमूने कैसे लें। तो जैसे हम एक हेक्टेयर से यानी कि जिसको ढाई किले या ढाई एकड़ कह देते, उसमें पांच छह जगह से अलग अलग जगह से आपको मिट्टी के मिट्टी के नमूने लेने हैं। मिट्टी के नमूने जैसे आपकी कौन सी फसल लेनी है उस पर डिपेंड करता है कितनी गहराई तक मिट्टी लेनी है आप। तो जैसे हम यदि सिंपल तो हम ये कहते हैं कि जीरो से छः और छः से बारह इंच तक नमूने लेने चाहिए, जो कि आपके राइस वीट और जो पल्सीज हैं या आपके जो मोटे अनाज हैं उनको, उसमें क्या हम एक वी नोच का एक गड्ढा बना लेते हैं और खुरपी के सहायता से उसके दोनों तरफ से मिट्टी इकट्ठा कर लेते हैं।
हम्म।
फिर उनको पांच छह जगह से मिट्टी मिला के उनको इकट्ठा कर लेंगे। फिर क्वार्टरिंग जैसे हम उसको चार भागों में डिवाइड कर देते हैं, उसको दो भाग रख लेते हैं, दो भाग फेंक देते हैं। इस तरह से आप करते करते करीब करीब जब आधा किलो या 300 ग्राम मिट्टी रह जाती है, उनके सफ़ेद साफ पॉलीथीन में भर के उसके कपड़े की थैली में उस पर अपना नाम पता सब कुछ लिख के कहाँ आपकी जल स्तर क्या है, कौन कौन सी फसलें लेती हैं, कैसी पैदावार होती है, और भी जो भी आप लिखना चाहते हो उस पर उस पर लिख के आप कहीं भी सॉइल टेस्टिंग या सॉइल वाटर टेस्टिंग लेबोरेटरी में आप उनको दे दें, वो आपकी जांच करके आपको बता देंगे आपकी की भूमि में या मिट्टी में क्या खराबी है, ऊसर है, रे है या या दोनों में से कोई समस्या नहीं है।
हम्म। हम्म। ऐसा कोई पर्टिकुलर परफॉर्मा भी होता है डॉक्टर साहब कि मतलब जिसमें किसान वो सभी जान, कई बार होता है कि कुछ जानकारी हम दे दें और कुछ मिस हो जाती है, फिर जाके जब हम लैब में जाते हैं तो वो लगता है कि वो जानकारी पूरी नहीं है तो इसलिए रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा मतलब। तो मतलब ऐसा कोई परफॉर्मा भी होता है जिसमें खास बातें ध्यान रखें मतलब?
हाँ, बिल्कुल परफॉर्मा अवेलेबल है।
हम्म,
जैसे कि हमें भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान बिलोंग करता हूँ, वहाँ पे हमारे पास परफॉर्मा है, उसमें सारी कुछ लिखा होता है कि आपने मिट्टी का क्या आपका नाम है, कौन सा गांव है, सारा पता है आपका।
जी। हाँ हाँ। जी।
फिर मिट्टी का जो जांच की है, जांच का पैमाने सारे हैं। फिर उसके बाद हम रिकमेंडेशन देते हैं कि आपको कौन सी फसल लेनी है, कितना क्या क्या अमेंडमेंट डालनी है, जिप्सम डालना है कि नहीं डालना, डालना तो कितना डालना है, कौन सी क्रॉप, कौन सी वैरायटी, सब कुछ, कौन से खाद डालने हैं और कैसे कैसे पानी का प्रबंधन करना है, सब जानकारी उसमें
हाँ हाँ। जी जी।
डॉक्टर साहब, अब तो किसान भाइयों के लिए किसान सॉइल हेल्थ कार्ड भी मुहैया कराए गए हैं कि जो भी उनकी मिट्टी की जो जांच होती है तो उसमें क्या कमी है, क्या डालना है, उस पर सब लिखा जाता है, है ना।
देते हैं। हाँ जी, बिल्कुल।
तो किसान भाइयों के लिए एक बहुत अच्छा ये साधन भी बन गया है सरकार की तरफ से।
हाँ बिल्कुल।
तो जो दूसरा मेरा प्रश्न होगा कि आजकल जिस तरीके से मोटे अनाज श्री अन्न की जो पैदावार बढ़ानी है, उसको बढ़ाने के साथ साथ जैसे ऊसर भूमि है या बंजर भूमि है, इनको फसल योग्य कैसे बनाएं? इन मोटे अनाजों के लिए कहा जाता है कि ये कम लागत में, मिट्टी भी कोई बहुत ज़्यादा उपजाऊ नहीं, वहाँ भी ये हो जाती हैं इस तरीके की फसलें, तो उसके लिए कैसे उपयोगी बनाया जाए?
हाँ,
उससे पहले डॉक्टर साहब एक कॉलर का फोन है।
कॉलर है।
हेलो
मैं मनोहर लाल बोल रहा हूँ जी, पटौदी से, गुड़गांव से।
जी, गुड़गांव से मनोहर लाल जी, पूछिए अपना सवाल।
मेरा प्रश्न ये है जी कि हम पहले खेत में जिप्सम डालते थे, तो उससे कौन सी बीमारी या कौन सी मिट्टी खराब ठीक होती है?
आपने बहुत ही अच्छा सवाल पूछा है।
हाँ जी, ये बता दीजिए मेरे को।
हाँ, जो ऊसर भूमि है उसमें हम कहते हैं जिप्सम डालना चाहिए, जिसमें जैसे कई कई दिनों तक पानी खड़ा रहता है।
हाँ जी।
यदि आप हरियाणा से बिलोंग करते हो तो हरियाणवी भाषा में इसको हम कहते हैं काला शोरा।
हाँ जी, ये गुड़गांव से आगे है पटौदी, वहाँ से।
हाँ ठीक है, हाँ जी, जहाँ काले शोरे वाली या ऊसर भूमि है उनमें हम जिप्सम डालना चाहिए। लेकिन जिप्सम की मात्रा कितनी होनी चाहिए उसके लिए आपको मिट्टी की जांच करवानी पड़ेगी। उसके लिए आपकी सॉइल टेक्सचर, मिट्टी के टेक्सचर क्या है, कितनी डेप्थ तक आप रिक्लेम करनी है, उस पर डिपेंड करता है कौन सी है।
डॉक्टर साहब हाजिर होते हैं, एक छोटा सा अंतराल लेते हैं।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना।
मिलेगा पेंशन का सहारा, कृषक ना होगा बेसहारा, जुड़ेगा खुशियों से नाता, कटेगा सुख से बुढ़ापा, सुरक्षित होगा अन्नदाता।
सुरक्षित होगा अन्नदाता।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना से लघु सीमांत किसानों का भविष्य होगा सुरक्षित।
और 60 वर्ष की आयु से तीन हजार रूपए मासिक पेंशन होगी सुनिश्चित।
पचपन रुपए से दो सौ रुपए की मासिक किश्त देकर प्रवेश कर सकते हैं 18 से 40 वर्ष तक के किसान।
इस अंशदायक योजना में सरकार देगी बराबर का योगदान।
सभी किसान भाई बहन इस योजना के लाभ के लिए जन सेवा केंद्र में जाएं।
और अपना निशुल्क नामांकन कराएं।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना, अन्नदाता के परिश्रम को संबल, पेंशन से सुरक्षित उनका कर। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी।
हर जोखिम से निकल कर फसल आए, सुरक्षित हो जाए।
संकट के समय प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना किसानों के लिए वरदान है।
अब सूखा पड़े या बाढ़ आ जाए, कोई डर नहीं। अब ओले पड़े या कीट पतंगे फसल खा जाए, कोई फिक्र नहीं। क्योंकि हमने लिया है प्रधानमंत्री फसल बीमा।
बुआई से फसल कटाई तक हर जोखिम का दावा, न्यूनतम प्रीमियम पर अधिकतम भुगतान का वादा.
योजना से हर साल जुड़ रहे हैं पाँच करोड़ से ज्यादा किसान. अब आपकी है बारी.
नजदीकी कृषि कार्यालय, सहकारी समिति, बैंक शाखा, अधिकृत बीमा कंपनी या जन सेवा केंद्र में स्वेच्छा से करा सकते हैं पंजीकरण.
फसल बीमा पोर्टल या फसल बीमा ऐप द्वारा भी कराया जा सकता है पंजीकरण।
प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, आपकी फसलों का संपूर्ण सुरक्षा कवच. कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय।
जी हाँ, और आज का हमारा विषय है श्री मिलेट्स के उत्पादन के लिए ऊसर भूमि सुधार। आमंत्रित विशेषज्ञ डॉक्टर खजांची लाल, प्रधान वैज्ञानिक, जल संरक्षण तकनीकी केंद्र, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, पूसा, नई दिल्ली से। डॉक्टर साहब, जैसा कि मैंने पहले भी पूछा था कि हमारे जो श्री अन्न है इनको उगाने के लिए, इनकी फसल लेने के लिए अगर हम बंजर या ऊसर भूमि का प्रयोग करते हैं तो उसको उसकी उपयोगिता या उसको उपजाऊ कैसे बनाया जा सके?
ये आपने प्रतिमा जी बहुत अच्छा सवाल पूछा है कि जैसे हम श्री अन्न की बात कर सकते श्री अन्न के लिए हर तरह की मिट्टी में इसको उगाया जा सकता है और हर तरह के जलवायु में भी इसको उगाया जा सकता है। जैसे आप एरिड, सेमी एरिड सब इनमें उगाया जा सकता है। इनमें पानी की खपत या पानी की मात्रा जो बहुत कम चाहिए।
अच्छा।
और कम उर्वरकता वाली मिट्टी में भी इनको उगाया जा सकता है। जैसे आपने पूछा फिर कि आप ऊसर वाली भूमि में कैसे इनको उगा सकते जैसे आप ऊसर भूमि में जैसे कि जिसकी ईएसपी 25 या 30 तक भी हो, ईएसपी एक्सचेंजेबल सोडियम परसेंटेज 25-30 के ऊसर भूमियों में इसको उगाया जा सकता है उनको श्री अन्न को।
हम्म हम्म।
उसी तरह जो लवणीय भूमि है, जो लवणग्रस्त भूमि है, उनमें छह से आठ सीमेंस पर मीटर तक यदि विद्युत चालकता है उन भूमियों में उन मिट्टियों में भी श्री अन्न को उगाया जा सकता है। यदि जैसे आपने ऊसर भूमि में श्री अन्न को लेना है और आपकी ईएसपी 15 से ज़्यादा यानी कि 25, 30 या 40 है, उसको आपको ठीक करना पड़ेगा। उस भूमि को ठीक करने के लिए आपको उसमें जिप्सम डालना पड़ेगा। उसी तरह से यदि आपकी लवणीय भूमि में आप श्री अन्न को लेना चाहते हैं, उसमें विद्युत चालकता बहुत ज़्यादा है तो उसमें लवणों की मात्रा को कम करना पड़ेगा। उसके लिए आपको लीचिंग करनी पड़ेगी, अच्छे पानी से घुलनशील लवणों को नीचे लेके जाना। और यदि ऐसी आपकी जिनको वाटर सलाइन सॉइल कहते हैं, जिसमें लवणग्रस्त और जल क्रांत है।
डॉक्टर साहब एक कॉलर आ गए हमारे साथ। हेलो, नमस्कार, स्वागत है किसान की बात कार्यक्रम में।
हेलो, नमस्कार जी।
कहाँ से बोल रहे हैं, कौन बोल रहे हैं?
हम नोएडा से पप्पू पांडे बोल रहे हैं जी।
पप्पू पांडे जी स्वागत है, पूछिए अपना सवाल।
हमारा सवाल है जैसे खेत में जो दीमक जो लगी होती है, इसकी कोई मतलब दवाई ववाई इलाज है जो दीमक खत्म हो जाए, उसमें फसल अच्छी मिलने लगे?
पांडे जी, आपने जो सवाल पूछा है, क्लोरोपायरोफॉस को हम रिकमेंडेशन देते हैं, उसके साथ साथ और भी केमिकल्स हैं।
हम्म।
आप हमारे संस्थान में आइए, हम आपको और विस्तार से इसको बता देंगे कैसे कैसे दीमक का कंट्रोल किया जा सकता है। हम
डॉक्टर साहब एक दो दवाइयों के नाम बता दें इनके लिए।
जो क्लोरोपायरोफॉस मैंने आपको बताया है उसको हम पानी में घोल के मिट्टी में दे सकते हो।
अच्छा।
यदि आप कोई सरफेस इरिगेशन या सतही इरिगेशन दे रहे हो तो पानी में मिला कर दे सकते हो, ड्रिप के तो ड्रिप में मिला के भी दे सकते हो, उससे आपका दीमक का कंट्रोल हो जाएगा।
ठीक है, और इनका सवाल का जवाब मिल गया। डॉक्टर साहब बात चल रही थी कि भाई अगर ऊसर या हमारी बंजर भूमि उनको कैसे उपयोगी बनाएं फसलों के लिए।
हाँ, उसके जैसे जैसे मैंने अभी आपको बताया कि सुधार, फिर उसके साथ आपको क्या करना है, जो अच्छी पैदावार के लिए लवण सहनशील वैरायटी ही लेनी है आपको श्री अन्न की। जैसे मैं उदाहरण के तौर पे आपको बात कहूँ कि बाजरा, तो उसमें जैसे वैरायटी हमारे पास एच एच बी पचास, एच एच बी साठ, एच एस बी सतासठ, M H two six nine, M H three three one, इस तरह की जैसे आपके इस तरह बाजरे की वैरायटी है। इसी तरह से हम ज्वार की वैरायटी जैसे सी एच ग्यारह सोलह, सी एस बी उन्नीस, एस पी वी चार सौ पचहत्तर, इस तरह की आपको लवण सहनशील किस्में लेनी पड़ेंगी श्री अन्न की।
हम्म हम्म।
उसके साथ साथ आपको क्या क्या सरी सस्य क्रिया लेनी है, क्या क्या अपनानी है, उनका भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे क्योंकि आप ऊसर भूमि या लवणग्रस्त भूमि में पौधों की पैदावार या अंकुरण उनका कम हो जाता है, इसलिए हम ये कहते हैं कि आपका जो बीज की मात्रा है उसको 25% तक बढ़ा लीजिए। 25% बीज की मात्रा ज्यादा होनी चाहिए। उसके लिए दोनों पौधों की पंक्तियों या plant to plant, row to row या प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस को भी कम कर देते हैं।
ज्यादा होनी चाहिए।
उसके साथ साथ आपको बीज कहाँ डालना है, जैसे लवणग्रस्त मिट्टियों में, जैसे जिनको हम सलाइन सोइल कहते हैं, लवणीय मिट्टी कहते हैं, उनमें हम कहते हैं मेड और फ्रो के बीच में जो ऑफ स्लोप है उसके बीच में आपको बीज डालना है, जिससे कि जहाँ पे लवणों की मात्रा कम होती है। इसी तरह से आपको पानी का प्रबंधन पे भी कुछ ध्यान देना पड़ेगा कि पानी कैसे कैसे देना है। और जैसे हम लवणीय भूमि में कहते हैं कि पानी को आप फ्रीक्वेंट इरिगेशन दीजिए, जल्दी जल्दी अंतराल के बाद, लेकिन कम गहराई की हो। और उसके साथ आपको कंजक्टिव वाटर यूज, जैसे दो अलग अलग किस्मों का पानी यदि आप है, एक अच्छा पानी है एक खराब पानी है, तो उनको दोनों को मिला के या साइक्लिक मोड में तो इस तरह से पानी देना चाहिए।
अच्छा। हाँ हाँ।
इससे क्या जो लवणों की जो खराब असर है वो काफी हद तक कम किया जा सकता है। इस तरह आपको उर्वरों के मात्रा, जैसे यदि ऊसर भूमि है तो हम ये कहते हैं कि उसमें जैसे नाइट्रोजन का लॉस, जो नाइट्रोजन जैसे आप फर्टिलाइजर डालते हैं उसका काफी लॉस हो जाता है, चाहे वोलेटाइजेशन लॉसेज जिसको कि गैस के रूप में, अमोनिया गैस के रूप में नाइट्रोजन का लॉस हो जाता है, आसमान में चली जाती है। इसलिए 25% तक नाइट्रोजन की मात्रा ज्यादा डालनी चाहिए। इसी तरह से जिंक सल्फेट की नॉर्मली कमी पाई जाती है, तो जिंक सल्फेट भी 25 kilo zinc sulphate per hectare की हम संतुति करते हैं। इसी तरह से आपका यदि लवणीय, उसमें भी बीजों की मात्रा 25% अधिक होनी चाहिए, नाइट्रोजन की मात्रा भी बढ़ानी पड़ेगी। और इसी तरह यदि उसमें लवणीय भूमि आपके क्लोराइड की वजह से लवणीय भूमि है तो उसमें फास्फोरस की मात्रा भी बढ़ानी पड़ेगी। इसी तरह से आपका माइक्रोन्यूट्रिएंट जैसे जिंक, कॉपर, मैग्नीज, आयरन, इनका भी ऊसर भूमि में इनकी उपलब्धता काफी कम हो जाती है, इसलिए आपको उसमें आपका मिट्टी की जांच के बेसिस पे नॉर्मली जैसे जिंक है, आयरन है, उसकी मात्रा आपको डालनी पड़ेगी।
डॉक्टर साहब, जैसे कि अभी आपने बताया कि ऊसर भूमि या बंजर भूमि, इस पे इस तरीके की मात्रा जिप्सम की बात करी, बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट की बात की, ये हमने मिला ली और एक बार फसल ले ली और अच्छी फसल हो गई। उसके बाद जब दोबारा हम फसल उसमें लेंगे उसी भूमि पर, उसी मिट्टी में, तो दोबारा भी जांच करानी अनिवार्य हो जाएगी या फिर कोई ऐसी समस्या नहीं आएगी फिर उसके बाद?
नॉर्मली आप जैसे तीन साल के बाद आपको दोबारा से मिट्टी की जांच करवा लेनी चाहिए।
हम्म। अच्छा, तीन साल के बाद कोई भी मिट्टी हो उसकी करनी चाहिए।
हाँ, कोई भी मिट्टी, हाँ।
अच्छा
डॉक्टर साहब एक सवाल और कि जो आपने जैसे अपने अलग अलग वैरायटीज़ बताई कि आप पूसा से ले सकते हैं या ऐसे कृषि संस्थान से ले सकते हैं, तो वो बीज शोधित करके किस तरह से लगाना चाहिए या उसको डायरेक्ट लगा सकते हैं, तो उसकी क्या प्रक्रिया रहती है?
जो हम जैसे हमारे संस्थान से या एनएससी से बीज लेते हैं वो पहले से ही संशोधित होते, उसको आगे से संशोधित करने की जरूरत नहीं होती।
डॉक्टर साहब, जब मोटे अनाज की बात आती है या श्री अन्न की बात आती है तो कहते हैं कि ये जलवायु सहिष्णु होते हैं, मतलब उसके अनुसार हो जाते हैं, कुपोषण के शत्रु होते हैं और बीमारियों को बड़ा दूर रखते हैं ये। तो आप आम जनता के लिए क्या कहना चाहेंगे श्री अन्न योजना के बारे में? क्या अगर ऊसर भूमि पर हमारा कोई किसान भाई खेती कर रहा है या ऊसर भूमि सुधार कर रहा है, अगर फसल नहीं हो रही या कोई प्रॉब्लम ऐसी आ जाती है, तो क्या कोई सरकारी सहायता भी है इसके लिए?
सरकारी सहायता का तो आपको जैसे संस्थान में आके सब कुछ डिटेल में पता किया जा सकता है, लेकिन जैसे आप श्री अन्न की बात कर रहे हो, श्री अन्न में एक खनिज मात्राओं की भरपूर मात्रा होती है, जैसे कैल्शियम है, मैग्नीशियम है, सोडियम है, फाइबर है। आजकल हम देख रहे हैं कि शुगर की या डायबिटिक की पेशेंट्स की मात्रा बढ़ती जा रही है, उनका नंबर बढ़ता जा रहा है, तो इसका श्री अन्न का ग्लाइसेमिक इंडेक्स काफी कम होता है, तो इसको बड़े अच्छे से उसको शुगर को कंट्रोल करने में सहायता करता है। और आजकल हम कहते हैं कि भाई श्री अन्न को अलग, चाहे आप उसका आटा बना सकते हो, डोसा बना सकते हो, इडली बना सकते हो, केक बना सकते हो, अलग अलग जैसे आप उसकी वैल्यू एडिशन करोगे तो उस हाँ उस हाँ और उससे आप ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा ले सकते हो और श्री अन्न को हर तरह की जलवायु में आपको उगा सकते हो, सारी साल उगा सकते हो।
वैसे ही नई नई चीजें क्रिएट होती चली जाएंगी। हम्म।
तो डॉक्टर साहब, आप कुल मिला के ये कहना चाहते हैं कि राष्ट्रीय बाजार के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी क्योंकि इसकी मांग पड़ रही है तो भारतीय किसान और खासतौर से युवा किसान इस क्षेत्र में आ सकते हैं, मतलब फायदे का सौदा है।
बिल्कुल बिल्कुल फायदा यदि हाँ हाँ यदि वैज्ञानिक तरीके से इसको आप उगाओगे, उसको इसका उपज लोगे, डेफिनेटली ये आपके लिए फायदा का सौदा होगा।
कुछ रोजगार के साधन भी इसमें बढ़ सकते हैं युवाओं के लिए, मुनाफे का सौदा होगा। तो चलते चलते डॉक्टर साहब क्या संदेश देना चाहेंगे अब हमारे सभी किसानों को?
मैं किसान भाइयों को ये कह रहा हूँ कि आप वैज्ञानिक तरीके से श्री अन्न की खेती ले सकते हैं और खासकर जो ऊसर भूमि या कम उपजाऊ वाली भूमि है उसमें भी इसको उगाया जा सकता है और अधिक से अधिक मुनाफा कमाया जा सकता है।
हम्म।
और यदि हम इसको भोजन में सम्मिलित करते हैं श्री अन्न को तो हमें फायदा ही फायदा है, बीमारियों से और इनसे काफी पीछा छुड़वाया जा सकता है।
और हमारे युवाओं के लिए क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि ज़्यादातर हमारे युवा भाई ये सोचते हैं कि पढ़ाई लिखाई कर लिए, और मुझे लगता है कृषि में बहुत बड़े अवसर हैं इस, चाहे वो श्री अन्न को लेकर हो या वैल्यू एडिशन की बात करें तो बहुत सारे अवसर निकल कर आते हैं युवाओं के लिए।
हाँ बिल्कुल, जो युवा साथी हैं, यदि आप इसको ढंग से यदि वैज्ञानिक तरीके से, जैसे टाइमली सोइंग करो, सब कुछ टाइमली हार्वेस्ट करो, अच्छी अच्छी किस्में लो, अच्छे अच्छे मार्केट के हिसाब से क्रॉप लो और उनको वैल्यू एडिशन करो, तो इसमें अधिक से अधिक मुनाफा ले सकते हैं और उनका अच्छा अपना भविष्य युवा साथी बना सकते हैं।
हम्म। डॉक्टर साहब, जो श्री अन्न है, अगर हम खेती कर रहे हैं उसकी, तो उसके साथ साथ कोई दूसरी फसल भी ली जा सकती है?
हाँ, क्यों नहीं ले जा सकते। जैसे हम फसल चक्र की बात करते हैं, जैसे खरीफ में आपने श्री अन्न ले लिया, उसके साथ रबी में आप गेहूं ले सकते, जौ ले सकते हो, आपको मस्टर्ड यानी कि सरसों ले सकते हो और सब्जियां ले सकते हो, क्यों नहीं ले सकते आप? इनको श्री अन्न के साथ मिला के भी बो सकते हो, जिसको इंटरक्रॉपिंग कहते हैं, और एक फसल चक्र भी ले सकते हो।
हम्म।
इससे आपकी फसल सघनता जैसे क्रॉपिंग इंटेंसिटी को अधिक को बढ़ा सकते हो।
कुल मिलाकर डॉक्टर साहब ये कहा जा सकता है कि बहुत फायदे का सौदा है और सभी युवा किसानों को पूरे प्रशिक्षण लेके अच्छे से जानकारी लेके इस क्षेत्र में आना चाहिए।
बिल्कुल आना चाहिए।
हाँ जी बिल्कुल,
और डॉक्टर साहब, आज आपने जो श्री अन्न मिलेट्स उत्पादन के लिए ऊसर भूमि सुधार पर जो जानकारी दी, बहुत अच्छे और विस्तार से दी, इसके लिए हम आपका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं।
धन्यवाद।
धन्यवाद आपका। और रजनीश, मैं प्रतिमा शर्मा और इस कार्यक्रम के प्रस्तुतकर्ता शिवनंदन लाल जी के साथ आपसे विदा लेते हैं।
मैं रजनीश,
नमस्कार।
नमस्कार।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक थे कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।